हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है राजेश कुमार और आप देख रहे हैं rktull channel. दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी है, एक नया मौका आया हुआ है इस लॉकडॉउन के बाद। जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ा है कि भारत में विभिन्न विभागों में भर्ती आने वाली है। आ, इसमें कितनी सच्चाई है मैं आपको बता देता हूँ। मुझे लगता है कि मुझे 100% सच्चाई है, इसमें कोई झूठ वाली बात नहीं है। यदि आप समझदार हैं तो आप समझ सकते हैं कि पशु विभाग, स्वास्थ्य विभाग, परिवहन विभाग, ऐसे ऐसे पता नहीं कितने विभाग हैं अपने भारत इंडिया देश में, तो उस सभी में भर्ती आने वाली है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप किस ज़िला, किस डिस्ट्रिक्ट से आ, देख रहे हैं मुझे, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और क्या भर्ती है। मैं इस पर अगली एक नई वीडियो जो मेरी आने वाली है उसको पूरा डिटेल्स में मैंने व्याख्या किया है। हर एक विभाग का मैंने बताया है आपको कि कितने ज़िलों में कितने सीट हैं, कितने पद हैं। तो मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ अपना नाम और आपका जो ज़िला है, डिस्ट्रिक्ट है, वो मुझे कमेंट करके बताइए कि आप मुझे किस राज्य, किस ज़िला से आप मुझे देख रहे हैं। अगर मेरी बात आप समझे हैं तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा ज़रूर, क्योंकि आ, अपना काम है भर्ती बताना। आप जानते हैं कि मैंने vaccinator का और सहायक का और पता नहीं कितनी और भी भर्तियाँ आपको बता चुका हूँ और आपको मालूम भी है कि हाँ, इस वीडियो में जो भी मिलता है रियल मिलता है। कुछ लोग ऐसे हैं जो इसको बकवास समझते हैं, उनको समझ से बाहर है, उनका भेजा आ, पता नहीं किस दुनिया का है कि उनकी बात समझ नहीं आती। खैर उन, उन ऐसी कोई बात नहीं है, मैं उनसे ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहूँगा, समझदार के लिए इशारा काफ़ी है। चलिए, आ, समझ चुके हैं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कीजिए। अगर मेरी बात अगर सहमत हैं तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं कुछ अगले दिनों में मैं आपको ये वीडियो बना के देने वाला हूँ कि भारत में कुल कितने जगहों पे और कौन-कौन सी, जैसे आशा, आंगनबाड़ी, ऐसे भी तमाम भर्तियां हैं जो आ रही हैं नई नई। जो लॉकडॉउन कोरोना वायरस आपको पता होगा, उसके चलते जो लॉकडॉउन हुआ था पूरे देश में, अभी चल ही रहा है। आगे कितने दिन तक है ये तो आपको न्यूज़ में पता ही होगा, मैं उसके बारे में आज नहीं बात करूंगा। लेकिन इतना ज़रूर कहूंगा कि प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। इसको बकवास ना समझ करके, रियल विश्वास करके एक बार करके देखिएगा, ठीक है दोस्तों। उससे ये बेनिफिट होगा कि आ, आपको पता लग जाएगा कि हाँ, मेरे ज़िले में, मेरे डिस्ट्रिक्ट में कितनी भर्ती आई हुई है और किस विभाग में कितनी भर्ती आई हुई है। ये मैं बहुत बड़ा काम करने वाला हूँ, तो इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और समझने का प्रयास कीजिएगा। और अफवाहों के बातों में ना जा करके एक छोटा यूट्यूबर, एक छोटा इंसान समझ करके, या फिर ऐसा मत सोचिएगा कि ये मेरे बैकग्राउंड वगैरह देख करके यार कैसा झूठ बोल रहा है। लेकिन दोस्त, सच्चाई तो सच्चाई होती है ना, वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। इसमें क्या सच है? आपको, आप वीडियो देखते हैं ऑनलाइन, आपको क्या गुमराह कोई कर सकता है? क्या आप पढ़े लिखे नहीं है? क्या आप समझदार नहीं है? आप जानते नहीं है कि इंडिया में भर्ती आती है कि नहीं आती है? तो कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको ये लग रहा होगा कि आ, नहीं होगी लॉकडॉउन के बाद, ये तो खुद ही देश में ये है। दोस्त दोस्त देश अपना आ, अपना जो देश है ना, इतना गया नहीं है कि जैसे आप सोच रहे हो। अभी आप अपने देश में बहुत अन्न संपन्न पड़ा हुआ है, ऐसी बात नहीं है। हम लोग नंगे और भूखे पेट सोने वाले लोग नहीं हैं। हम लोगों के पास भले ही रोज़गार नहीं है, लेकिन ऐसी बात नहीं है कि हमारे देश में कोई गरीबी आ जाए और हमें टूर टूर करके रख दे, ऐसी बात नहीं है। अपने देश।